अभी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा इस तरह के संकेत दिए गए हैं कि केंद्र सरकार कश्मीर के नेताओं के साथ बातचीत करने के लिए तैयार है। Hope and promise, तो केंद्र सरकार ने ये जो बात कही है इससे आशा बंधती है, है ना। Hope and promise, तो सरकार की ये जो बात है ना, इसमें आशा दिखाई देती है, इसमें वादा दिखाई देता है। The centre's move to engage with the political leadership in Kashmir is welcome. तो केंद्र सरकार का ये जो कदम है, इंगेज का मतलब होता है शामिल होना किसी चीज़ में ना, engage with the political leadership in Kashmir, कि कश्मीर में जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, कश्मीर में जो राजनेता हैं उनके साथ शामिल होने को लेकर केंद्र सरकार ने जो बात कही है वह स्वागतपूर्ण है, is welcome. Signalling a revival, revival का मतलब होता है पुनर्जीवन, of political process in Jammu and Kashmir, कि जम्मू एंड कश्मीर में जो राजनीतिक प्रक्रिया है उसके पुनर्जीवन का संकेत देते हुए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये डिसाइड किया है कि to meet 14 party leaders from the union territory on June 24। तो इस संबंध में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने, तो देखो ध्यान से देखना एक बार इस पूरी लाइन को, कि जम्मू एंड कश्मीर में जो राजनीतिक प्रक्रिया है उसके पुनर्जीवन का संकेत देते हुए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये डिसाइड किया है कि, कि वे मीटिंग करें किनके साथ, to meet 14 party leaders from the union territory. यहाँ यूनियन टेरिटरी कहा गया है जम्मू एंड कश्मीर क्षेत्र को, कि जम्मू एंड कश्मीर जो क्षेत्र है वहाँ पर 14 पार्टी के जो लीडर्स हैं उनके साथ मिलने का प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने डिसाइड किया। और ये मीटिंग कब होगी? 24 जून को। Mister Modi's outreach is taking place nearly 2 years after the state of Jammu and Kashmir was stripped of its special constitutional status. तो मिस्टर मोदी's आउटरीच, आउटरीच का मतलब होता है पहुंचना, दूर दराज के क्षेत्रों तक अगर आप पहुंचते हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, आउटरीच। तो मिस्टर मोदी ने ये जो कदम बढ़ाया है जम्मू एंड कश्मीर के नेताओं तक पहुंचने का, है ना, ये जो आउटरीच है is taking place, ये घटित हो रहा है। टेक प्लेस का मतलब होता है घटित होना। Nearly 2 years after the state of Jammu and Kashmir was stripped off. Stripe off का मतलब होता है वंचित कर देना, कि prime minister Narendra Modi Jammu and Kashmir के जो नेता हैं वहाँ तक अपनी पहुँच बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं लगभग 2 साल बाद। किसके 2 साल बाद? क्या हुआ था 2 साल पहले? 2 साल पहले जम्मू एंड कश्मीर को वंचित कर दिया गया था। किस चीज़ से? जम्मू एंड कश्मीर के विशेष संवैधानिक दर्जे से, स्पेशल कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस से। एंड डिसमेंबर्ड, और जम्मू एंड कश्मीर को बांट दिया गया था इनटू 2 यूनियन टेरिटरीज, 2 केंद्र शासित प्रदेशों में। किसके माध्यम से? थ्रू एन अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है अभूतपूर्व, कुछ ऐसा जो पहले कभी न घटित हुआ हो, उसे हम बोलते हैं अनप्रेसिडेंटेड। एक्सरसाइज का मतलब है action of the centre's power, कि केंद्र सरकार की जो पावर्स हैं, केंद्र सरकार के पास जो ताकत है, उनका अभूतपूर्व ढंग से प्रयोग करते हुए केंद्र सरकार ने क्या किया था कि जम्मू एंड कश्मीर का जो विशेष दर्जा जम्मू एंड कश्मीर को मिला हुआ था उसको छीन लिया गया था और जम्मू एंड कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया था। तो इस बात को लगभग दो साल हो चुके हैं और अब दो साल बाद केंद्र सरकार के द्वारा प्रयास किया गया है कि जम्मू एंड कश्मीर के नेताओं से बातचीत करने की पहल केंद्र सरकार ने दिखाई है। दिस डिमॉन्स्ट्रेट, तो केंद्र ये क्या प्रदर्शित करता है? डिमॉन्स्ट्रेट का मतलब ये दिखाता है, प्रदर्शित करता है अ डिजायरेबल फ्लेक्सिबिलिटी, कि भाई केंद्र सरकार की डिजायरेबल का मतलब होता है वांछनीय, है ना, जो आप डिजायर करते हो, जो आप चाहते हो। एक फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आती है। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब होता है एक तरीके से आप कह सकते हो कि एक तरीके से सॉफ्ट रवैया अपनाना, है ना। तो यही इसका मतलब ये हुआ कि this demonstrate a desirable flexibility in his approach, in his approach, कि प्राइम मिनिस्टर की जो अप्रोच है, प्राइम मिनिस्टर का जो दृष्टिकोण है, उसमें थोड़ा सा लचीलापन नजर आता है। टुवार्ड्स किस ओर, रिजॉल्विंग का मतलब है हल करना, द कश्मीर इशू, कि कश्मीर इशू को हल करने से संबंधित प्राइम मिनिस्टर की जो अप्रोच है उसमें थोड़ा सा लचीलापन हमें दिखाई देता है प्राइम मिनिस्टर की इस घोषणा के साथ कि वे 24 जून को कश्मीर के क्षेत्रीय लीडर्स के साथ बातचीत करने को तैयार हैं। आगे देखते हैं। Considering the absence of an agenda for the meeting, considering का मतलब है इस बात को ख्याल में रखते हुए, इस बात को ध्यान में रखते हुए। The absence of an agenda, agenda का मतलब होता है कोई आपकी कार्यसूची। तो ये जो meeting prime minister Narendra Modi करेंगे 24 जून को, ये जो मीटिंग होगी, इसका एजेंडा डिसाइड नहीं किया गया है कि भाई किस बात पे ये मीटिंग रहेगी, है ना। तो एक तो इसमें एजेंडा का अभाव है। And the prevailing sense of betrayal, prevailing का मतलब है मौजूदा, जो कि व्याप्त है। प्रीवेलिंग का मतलब है मौजूदा, जो कि बना हुआ है, जो कि व्याप्त है। सेंस ऑफ बिट्रेयल, बिट्रेयल का मतलब है एक तरीके का जैसे आपने मुझे धोखा दिया है ना, तो उसको बोलेंगे कि भाई मेरे अंदर एक ऐसी भावना है आपके प्रति कि भाई आपने मुझे धोखा दिया, इसको बोलते हैं सेंस ऑफ बिट्रेयल, कि भाई मेरे साथ धोखा हुआ। तो अमोंग कश्मीरीज, तो कश्मीर के जो लोग हैं उनके, कश्मीर के जो लोग हैं उनके बीच में एक तरीके से क्या है, सेंस ऑफ बिट्रेयल है। उनको लगता है कि साहब हमारे साथ धोखाधड़ी हुई है ना, तो ये, ये चीज़ भी मौजूद है। तो दो चीज़ें देखो मौजूद हो गई यहाँ पे, इन दोनों बातों को ख्याल में रखते हुए। पहली बात तो ये हुई कि ये जो मीटिंग होगी इसका एजेंडा तय नहीं है कि क्या एजेंडा रहेगा। दूसरी बात, जम्मू एंड कश्मीर के लोगों में ये भावना व्याप्त है कि उनके साथ धोखा हुआ है।
Any hope of, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए any hope of a quick resolution, कि हम अगर इस तरह की उम्मीद करते हैं ना क्विक रेजोल्यूशन, कि कोई तुरंत कोई समाधान निकलेगा, to the frozen political questions. Frozen का मतलब है बिल्कुल जो जमी हुई हालत में है ना, न, मतलब जिन पे कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही है। Frozen political questions is not realistic. तो हम ऐसी उम्मीद करें कि एक तरीके से जो कुछ ऐसी बातें हैं जो बिल्कुल जम गई हैं, है ना, जिन पे कोई हल नहीं हो पा रहा, जो टस से मस नहीं हो पा रही, इस तरह के जो हमारे राजनीतिक प्रश्न हैं इनका कोई क्विक समाधान निकलेगा, ऐसी उम्मीद करना यथार्थवादी नहीं है। ये editorial कहना चाह रहा है। आगे देखते हैं। Discontinuing the special status of Kashmir was a core agenda of Hindutva nationalism for decades. Discontinuing का मतलब है जो चीज़ चली आ रही थी ना उसको डिसकंटिन्यू कर देना, उसे बीच में रोक देना। The special status of Kashmir, कि कश्मीर का जो विशेष दर्जा कश्मीर को मिला हुआ था उस विशेष दर्जे को समाप्त करना हिंदुत्व नेशनलिज्म का प्रमुख एजेंडा था। कोर एजेंडा का मतलब है मूल, मूल agenda of Hindutva nationalism for decades, कि कई दशकों से, फॉर डिकेड्स का मतलब है कई दशकों से जो हिंदुत्व राष्ट्रवाद है उसका मुख्य एजेंडा क्या था? उसका मुख्य एजेंडा यही था कि कश्मीर जो कि लगातार से लगातार इस बात को एंजॉय कर रहा था, किस बात को? स्पेशल स्टेटस को एंजॉय कर रहा था, इस स्पेशल स्टेटस को समाप्त कर दिया जाए। Which was achieved. और ये जो हिंदुत्व नेशनलिज्म की अप्रोच थी ना कि हिंदुत्व राष्ट्रवाद क्या चाहता था कि भाई जो भी लोग हिंदुत्व राष्ट्रवाद का समर्थन करते हैं वे चाहते थे कि कश्मीर का स्पेशल स्टेटस समाप्त हो जाए, और कश्मीर का स्पेशल स्टेटस के समाप्त होने को प्राप्त कर लिया गया। आफ्टर कब? The second parliamentary victory of Mister Modi in 2019। तो यही editorial क्या कहना चाह रहा है कि which was achieved after the second, तो ये जो एजेंडा था कि भाई किसी भी तरह से कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को समाप्त किया जाए, इस एजेंडा को प्राप्त कर लिया गया कब? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जब दोबारा 2019 में विक्ट्री प्राप्त की है ना, दोबारा उन्होंने विजय प्राप्त की है ना, तब ये एजेंडा अचीव कर लिया गया है ना। There has been a concerted campaign. Concerted का मतलब है यहाँ पे यूनाइटेड, कैंपेन का मतलब है अभियान। टू अंडरमाइन, अंडरमाइन का मतलब होता है किसी के महत्व को कम करना, पॉलिटिकल पार्टीज एंड लीडर्स। तो there has been का मतलब है रहा है, क्या रहा है उसको देख लेते हैं हम। There has been a concerted campaign कि भाई एक संयुक्त अभियान रहा है कम करने का, किस चीज को कम करने का? Political parties and leaders of the valley. यहाँ पे वैली से मतलब है कश्मीर वैली, यानी कि जम्मू कश्मीर क्षेत्र के लिए कहा जा रहा है, by the BJP and the centre, कि बीजेपी और केंद्र सरकार जो है संयुक्त रूप से प्रयास करती रही है। क्या प्रयास करती रही है? महत्व कम करने का। किस बात का महत्व करने का? कि भाई जम्मू एंड कश्मीर क्षेत्र के जो लीडर्स हैं या वहाँ की जो राजनीतिक पार्टीज़ हैं उनके महत्व को कम करने का संयुक्त अभियान बीजेपी और केंद्र सरकार चलाती रही है। मतलब लगातार कई, है ना, एक लंबे समय से ये अभियान जो है केंद्र सरकार के द्वारा या बीजेपी के द्वारा चलाया जा रहा है। सिंस 2014, 2014 से हमने क्या देखा, the BJP has worked under a premise that the PDP and NC were impediments. Impediments का मतलब होता है बाधा। तो क्या मतलब हुआ इसका कि 2014 से BJP has worked under a premise. Premise का मतलब होता है आधार, कि 2014 से बीजेपी ने इस आधार पे काम किया। किस आधार पे? कि पीडीपी पार्टी और एनसी पार्टी जो है वर इम्पेडिमेंट्स, ये बाधा थे, है ना। बीजेपी को ऐसा लगा कि भाई ये जो दो पार्टीज है ना, ये बीजेपी के मार्ग में बाधा है, नॉट फैसिलिटेटर्स। देखो फैसिलिटेटर का मतलब होता है जो किसी चीज़ को सुविधाजनक बनाता है, सुगम बनाता है। तो एक तरीके से बीजेपी का ये मानना था, 2014 से बीजेपी का ये मानना रहा है कि जो पीडीपी पार्टी है और एनसी पार्टी है ये बीजेपी के मार्ग में बाधा थे, ये कोई फैसिलिटेटर नहीं थे, है ना, ये मार्ग को सुविधाजनक बनाने वाले नहीं थे। To a solution in Kashmir. तो बीजेपी को हमेशा यही लगा कि भाई अगर हम कश्मीर में, कश्मीर को लेकर कोई सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं तो उस सॉल्यूशन में पीडीपी और एनसी बाधा है, न कि facilitator. The BJP is short lived alliance with PDP. Alliance का मतलब है गठबंधन, शॉर्ट लिव्ड का मतलब है जो थोड़े समय के लिए चला। तो बीजेपी का पीडीपी के साथ गठबंधन जो कि थोड़े समय के लिए चला, फार फ्रॉम, फार फ्रॉम का मतलब है कहीं दूर होना, far from building bridges, bridge का मतलब है पुल बनाना, एक तरीके से जो गैप चल रहा है ना उस गैप को भरना। तो यही editorial कहना चाह रहा है कि बीजेपी और पीडीपी का जो गठबंधन बना, इस गठबंधन ने बजाय गैप को कम करने के, फार फ्रॉम, फार फ्रॉम का मतलब है कहीं दूर, फार फ्रॉम बिल्डिंग गैप। तो editorial तो यही कहना चाह रहा है कि भाई कश्मीर में जो भी समस्याएं थी उन समस्याओं को कम करना चाहिए था बीजेपी और पीडीपी के गठबंधन के माध्यम से, लेकिन इस गठबंधन ने उन समस्याओं को दूर तो नहीं किया, उन गैप को तो नहीं भरा उन्होंने, है ना। क्रिएटेड मोर हॉस्टिलिटी, बजाय जो बीजेपी और पीडीपी का जो गठबंधन था उसने शत्रुता क्रिएट की, है ना। किन किन के बीच में? Between the parties, between the parties की भाई जो विभिन्न पार्टीज हैं जम्मू एंड कश्मीर में उनके बीच में शत्रुता पैदा की। एंड Delegitimized both in the eyes of the public. और आप ये कह सकते हो कि ये जो पीडीपी पार्टी है और ये एनसी पार्टी है, ये दोनों की दोनों एंड डीलेजिटिमाइज्ड। देखो लेजिटिमाइज करने का मतलब होता है किसी को कानूनी रूप दे देना और डीलेजिटिमाइज का मतलब होता है किसी को गैर कानूनी बना देना, both in the eyes of the public, है ना। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये जो पार्टीज है ना, ये पार्टीज पब्लिक की आंखों में जो है आप ये कह सकते हो कि गैर कानूनी बनाने की बीजेपी ने इनको कोशिश की। The leaders of mainstream parties including former chief ministers, the leaders of mainstream parties कि भाई जम्मू एंड कश्मीर क्षेत्र की जो मुख्य पार्टीज हैं, है ना, तो उनको देख लो आप। इसके अलावा इंक्लूडिंग फॉर्मर चीफ मिनिस्टर कि जम्मू एंड कश्मीर के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं उनको ले लो, वर जेल्ड आफ्टर 2019। 2019 के बाद में क्या किया गया कि कई नेता जो कि जम्मू एंड कश्मीर जम्मू एंड कश्मीर की जम्मू एंड कश्मीर क्षेत्र की मुख्य पार्टी से संबंधित कई नेता जो थे उनको, इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर क्षेत्र के कई पूर्व मुख्यमंत्रियों को 2019 के बाद में जेल में डाल दिया गया बीजेपी के द्वारा या केंद्र सरकार के द्वारा। द सेंटर्स आइडिया, केंद्र सरकार का आइडिया क्या, टू इंक्यूबेट। देखो इंक्यूबेट का मतलब होता है धीरे धीरे प्रोग्रेस करना, अ लॉयल पॉलिटिकल क्लास। अब देखो बीजेपी क्या चाह रही थी, जब केंद्र सरकार के द्वारा 2019 में जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस समाप्त कर दिया गया, तो उसके बाद में बीजेपी चाह रही थी कि जम्मू एंड कश्मीर में एक राजनीतिक वर्ग तैयार किया जाए जो कि केंद्र सरकार के प्रति लॉयल हो, जो कि केंद्र सरकार के प्रति वफादार हो। तो आगे देखते हैं। तो the centre's idea to incubate a loyal political class made little progress. देखो लिटिल प्रोग्रेस का मतलब होता है न के बराबर प्रोग्रेस, है ना, यानी कि नेगेटिव। अगर यहाँ पे लिखा होता ना अ लिटिल प्रोग्रेस तो हम बोलते हैं कि हाँ भाई कुछ प्रोग्रेस हुई है। तो इसका मतलब ये हुआ कि केंद्र सरकार ने एक तरीके से कोशिश किया, केंद्र सरकार का विचार था कि धीरे धीरे करके क्या किया जाए, एक लॉयल पॉलिटिकल क्लास डेवलप किया जाए जम्मू एंड कश्मीर में, लेकिन इसकी प्रोग्रेस जो है न के बराबर रही। The political environment has change, editorial कहता है मीनवाइल, है ना, मीनवाइल का मतलब होता है दरमियान, इसी बीच, कि भाई इसी बीच हम क्या देखते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर का जो राजनीतिक वातावरण है वह चेंज हो चुका है। The Joe Biden administration is eager to end the US entanglement in Afghanistan. अब देखो और क्या-क्या परिस्थितियां बदली बदली हैं, है ना, कि भाई पूरा की पूरा पॉलिटिकल एनवायरनमेंट चेंज हुआ है चारों तरफ, न केवल जम्मू कश्मीर में, न केवल भारत में, बल्कि अगर हम बात करें कि वैश्विक रूप से जो है एक तरीके से पूरा की पूरा राजनीतिक जो पर्यावरण है उसमें चेंजेस हमें देखने को मिले हैं।
The Joe Biden administration is eager, eager का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा उत्सुक होना। तो जो बाइडेन का जो प्रशासन है वह उत्सुक है किस बात को लेकर? To end the US entanglement. Entanglement का मतलब होता है फंसे होना, उलझे होना, कि अमेरिका की सेनाएँ जो कि अफगानिस्तान में उलझी हुई हैं इसको दूर करना है ना, इसको सॉल्व करने को लेकर जो है जो बाइडेन का प्रशासन बहुत ही ज़्यादा उत्सुक है। And resist China's attempts to dominate the world. और जो बाइडेन क्या चाह रहे हैं? जो बाइडेन चाह रहे हैं कि भाई चाइना का, एंड जो बाइडेन क्या चाह रहे हैं, विरोध करना चाह रहे हैं China's attempts to dominate the world, कि भाई चाइना क्या करना चाह रहा है, पूरे वर्ल्ड को डोमिनेट करना चाह रहा है, तो इस प्रयास को विफल करने में अमेरिका लगा हुआ है। India is in a stand off with China on the border. Bharat जो है, स्टैंड ऑफ का मतलब होता है एक तरीके से डेडलॉक की हालत में होना, बिल्कुल गतिरोध की स्थिति होना, ना आप इधर जा पा रहे हो ना उधर जा पा रहे हो, उसको बोलते हैं स्टैंड ऑफ। तो India is in a stand off with China on the border, कि भारत जो है गतिरोध की स्थिति में है, भारत और चाइना की जो बॉर्डर है वहां पर गतिरोध की स्थिति बनी हुई है। The Biden administration is publicly disapproving of India's Kashmir policy, कि भाई जो बाइडेन प्रशासन है वह सार्वजनिक रूप से डिसअप्रूव कर रहा है। डिसअप्रूव का मतलब है सहमति न देना, ऑफ इंडियाज कश्मीर पॉलिसी, कि भारत की कश्मीर को लेकर जो पॉलिसी है उसको मंजूरी नहीं दी जा रही। अगर पब्लिकली अगर हम देखें ना तो जो बाइडेन जो है एक तरीके से क्या कर रहे हैं कि भाई भारत की कश्मीर की जो नीति है उसका विरोध कर रहे हैं सार्वजनिक रूप से, लेकिन वाइल वांटिंग, लेकिन साथ ही साथ वो क्या चाह रहे हैं, to strategically embrace it. Strategically का मतलब है रणनीतिक रूप से, एम्ब्रेस का मतलब है अपनाना। तो देखो जो बाइडेन जो है दोहरी चाल चल रहे हैं एक तरीके से। अगर वे रणनीतिक रूप से तो इस बात को अपनाना चाह रहे हैं, यानी कि भारत की ओर है वे रणनीतिक रूप से, लेकिन दूसरी ओर सार्वजनिक रूप से वे विरोध भी कर रहे हैं कि भाई जम्मू एंड कश्मीर को लेकर भारत की जो नीति है वह ठीक नहीं है, ऐसा जो बाइडेन पब्लिकली कहते हैं, लेकिन पर्सनली भी कुछ और ही कहते हैं। Pakistan is trying to reclaim its strategic advantage. Pakistan जो है वो कोशिश कर रहा है, किस चीज़ की कोशिश कर रहा है? टू रिक्लेम का मतलब है दोबारा दावा करने की, इट्स स्ट्रेटेजिक एडवांटेज। स्ट्रेटेजिक का मतलब है जो रणनीतिक रूप से आपके लिए फायदेमंद हो। तो Pakistan is trying to reclaim its strategic advantage, तो पाकिस्तान जो है रणनीतिक रूप से जो है और लाभ उठाने की जो है कोशिश कर रहा है, दावा करने की कोशिश कर रहा है। The mishandling of the COVID nineteen pandemic has dented India's global image. Mishandle का मतलब है ठीक तरह से हैंडल ना करना है ना किसी चीज़ को। तो भारत जो है इस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का मतलब है वैश्विक महामारी, हैज़ डेंटेड, देखो डेंट का मतलब क्या है, एक तरीके से एक तरीके से दरार पड़ जाना है ना, एक तरीके से चोट लग जाना, इंडियाज ग्लोबल इमेज। तो editorial ये कहना चाह रहा है कि the mishandling of the COVID nineteen pandemic, कि कोरोना वायरस वैश्विक महामारी को भारत ठीक तरह से हैंडल नहीं कर पाया, इसकी, इसकी वजह से भारत की जो वैश्विक इमेज है उसको नुकसान पहुंचा है ना। यहाँ पे डेंट का मतलब है नुकसान पहुंचा है। एंड ट्रिगर्ड, और ट्रिगर का मतलब है शुरुआत कर देना, न्यू पॉलिटिकल चैलेंजेस डोमेस्टिकली। और क्या हुआ है कि भाई नए राजनीतिक चैलेंजेस जो है शुरू हो गए हैं। डोमेस्टिकली का मतलब है घरेलू स्तर पे, घरेलू स्तर से मतलब है कि भारत में आंतरिक रूप से कई राजनीतिक समस्याएं एक तरीके से खड़ी हो गई हैं मिस्टर मोदी या फिर हम यूँ कहें सेंट्रल गवर्नमेंट के आगे। All these make rigidity less rewarding in India's Kashmir policy. देखो रिजिडिटी, रिजिडिटी का मतलब होता है एक तरीके से कठोरता, है ना, strictness. All these make rigidity less rewarding in India's Kashmir policy. तो ये editorial कह रहा है कि भाई ये सारा की सारा जो सीनेरियो चेंज हुआ है ना, इस पूरे की पूरे सीनेरियो का भी काफ़ी हद तक योगदान है कि जो कठोरता है कश्मीर के प्रति वह केंद्र सरकार ने बदली है। All the same by creating an opportunity to explore a way forward. By creating an opportunity कि भाई एक अवसर पैदा करते हुए, to explore a way forward. अब देखो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये जो मीटिंग कंडक्ट करने की बात कही है, है ना, एक्सप्लोर का मतलब है कि भाई और क्या-क्या स्कोप हो सकते हैं उनका पता लगाना, संभावनाओं का पता लगाना। अ वे फॉरवर्ड का मतलब है कि भाई आप आगे और क्या कर सकते हो। तो एक तरीके से मिस्टर मोदी ने इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज करने के लिए जो कहा है, इसके माध्यम से संभावनाएं खुली हैं कि भाई आगे क्या किया जा सकता है। तो ऐसा करके केंद्र सरकार ने बुद्धिमत्तापूर्ण कदम उठाया है। The centre has acted wisely regardless of its reasons, है ना, कि भाई, भाई ठीक है ये जो मीटिंग कंडक्ट करने जा रही है केंद्र सरकार, इसके रीजंस चाहे जो कुछ भी हो, है ना, कि भाई क्या रीजंस हैं, है ना, लेकिन फिर भी केंद्र सरकार ने एक कदम जो है बुद्धिमत्तापूर्ण उठ कदम जो है बुद्धिमत्तापूर्ण है। क्यों? क्योंकि इसके माध्यम से कई अवसर पैदा होंगे और उन अवसरों के माध्यम से आगे समाधान निकाला जा सकता है ना। It must engage the political parties in good faith. In good faith का मतलब होता है सिंसियरिटी के साथ, ऑनेस्टी के साथ। इंगेज का मतलब है शामिल होना। तो editorial ये कहता है कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, अन्य जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके साथ बड़ी ही सिंसियरिटी से इन्वॉल्व होना चाहिए, and with an open mind, और बहुत ही खुले दिमाग के साथ जो है केंद्र सरकार को ये मीटिंग करनी चाहिए। Kashmir governance challenges are not managerial. Editorial कहता है कि कश्मीर का जो शासन है वहाँ पर जो चुनौतियाँ हैं उनको आसानी से मैनेज नहीं किया जा सकता, उनका आसानी से प्रबंधन नहीं किया जा सकता। And corruption investigation legitimate as they may be. अब editorial कहता है करप्शन इन्वेस्टिगेशन कि भ्रष्टाचार से जुड़े हुई जो जांचें हैं भले ही वे वैध हों, in legitimate as they may be, कि भ्रष्टाचार से जुड़ी हुई जांचें भले ही वे वैध हों, मस्ट नॉट बी यूज्ड, उनका प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। टू डीबेस, यहाँ डीबेस का मतलब है एक तरीके से किसी चीज़ के दर्जा, किसी चीज़ का दर्जा घटाना, पॉलिटिक्स इटसेल्फ। अब देखो editorial ये कहना चाह रहा है कि भाई क्या कि भाई हो सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट इस चीज़ का प्रयोग करे, किस चीज़ का प्रयोग करे कि कश्मीर के जो नेता हैं उनके खिलाफ जो है भ्रष्टाचार की इन्वेस्टिगेशन करे। भले ही हो सकता है ये इन्वेस्टिगेशन कानूनी हो, लेकिन फिर भी इस इन्वेस्टिगेशन का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए इस पॉलिटिक्स को और ज़्यादा नीचे गिराने के लिए। एफर्ट्स, प्रयास, to tackle corruption and pilferage. Tackle का मतलब है हैंडल करना, कि भाई जो करप्शन है, भ्रष्टाचार है, पिलफरेज का मतलब होता है चोरी। Should not amount to, amount to का मतलब है इक्वल टू, फर्दरिंग का मतलब है और ज़्यादा बढ़ा देना, इनस्टेबिलिटी, इनस्टेबिलिटी का मतलब है अस्थिरता इन जम्मू एंड कश्मीर। तो editorial ये कहता है कि भाई प्रयास, करप्शन को हैंडल करने के प्रयास, पिलफरेज, चोरी को हैंडल करने के प्रयास जो है बराबर नहीं होने चाहिए। किसके बराबर नहीं होने चाहिए? कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई आप ठीक है करप्शन को रोकने का प्रयास करो, पिलफरेज को रोकने का प्रयास करो, लेकिन आपके प्रयास समतुल्य नहीं होना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो आपके प्रयासों से जम्मू एंड कश्मीर में अस्थिरता और बढ़ जाए। The centre appears to have done some ground work, कि भाई ऐसा प्रतीत होता है कि केंद्र सरकार ने जमीनी स्तर का कोई काम कर लिया। देखो ग्राउंड वर्क अगर आपने कंप्लीट कर लिया उसका मतलब है कि भाई आपने जो है एक तरीके से कह सकते हो कि एक आधारभूत काम आपने कर लिया है। तो केंद्र सरकार ने ये जो घोषणा की है कि भाई हम क्या करना चाहते हैं, मीटिंग जो है करना चाहते हैं जम्मू एंड कश्मीर के लीडर के साथ, तो ऐसा कहते हुए केंद्र सरकार ने ग्राउंड वर्क कंप्लीट कर लिया, ऐसा प्रतीत होता है। दो, यद्यपि इट हैज़ नॉट रिवील्ड, हालांकि केंद्र सरकार ने अभी इस चीज़ को रिवील नहीं किया है, इस चीज़ का खुलासा नहीं किया है, एनी प्लान सेट, कि भाई सरकार का प्लान क्या है। The meeting must be a beginning, editorial कहता है कि भाई ये जो मीटिंग है एक शुरुआत होनी चाहिए, किस ओर, किस ओर, टुवार्ड्स अ ड्यूरेबल, टिकाऊ एंड डेमोक्रेटिक रेसोल्यूशन, लोकतांत्रिक solution of the Kashmir question, कि कश्मीर से जुड़ा हुआ जो सवाल है उस सवाल को हल करने को लेकर इस मीटिंग को हम शुरुआत कह सकते हैं कि भाई ये मीटिंग जो है एक शुरुआत होनी चाहिए, है ना, कि भाई इस मीटिंग के माध्यम से हम एक टिकाऊ और एक लोकतांत्रिक समाधान निकाल सके कश्मीर का, है ना, कि भाई ऐसा होना चाहिए इस मीटिंग के माध्यम से। And not an exercise, editorial कहता है कि भाई ये मीटिंग जो है ना एक ऐसी गतिविधि नहीं होनी चाहिए in managing the centre's image, है ना, कि भाई हो सकता है केंद्र सरकार ने ये मीटिंग अपनी इमेज को सुधारने के लिए की हो। तो ये editorial कहना चाह रहा है कि ये, ये मीटिंग इसलिए नहीं होनी चाहिए कि केंद्र सरकार अपनी इमेज को सुधारने की कोशिश करे, बल्कि ये मीटिंग इसलिए होनी चाहिए ताकि एक चलने वाला, एक टिकाऊ, एक ड्यूरेबल और एक लोकतांत्रिक समाधान जो है कश्मीर समस्या का निकाला जा सके।